हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में हम फिजिकल एजुकेशन से रिलेटेड कुछ most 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 important top 20 question discuss करेंगे, जो आगामी Rajasthan pti, UP TGT, LT grade, D double S B, KVS, NVS सभी एग्जाम्स के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को समय से मिल सके। तो शुरुआत करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, बास्केटबॉल का जन्मदाता कौन है? ये आपको बता देना कि बास्केटबॉल जो गेम है इसका जन्मदाता कौन है। विलियम जी मॉर्गन है, डॉक्टर जेम्स नैस्मिथ है, ए व बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 21 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देखने में आसान है लेकिन एग्जाम में आप लोगों का गलत होता है, तो ध्यान रखिए कि एग्जाम में गलत ना होने पर राइट आंसर यहां पे हो जाएगा ट्वेंटी फर्स्ट का B option, doctor James Naismith के साथ में रिलेट करता है, बी उत्तर सही आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे, 22 है, डॉक्टर जेम्स स्मिथ कहाँ के निवासी हैं? तो ये कहाँ के निवासी हैं, कहाँ से बिलोंग करते हैं? ब्राजील से बिलोंग करते हैं, इंडोनेशिया से बिलोंग करते हैं, भारत या फिर अमेरिका से बिलोंग करते हैं। बताइएगा 22 में आपका राइट आंसर क्या होगा। और कल आप लोगों को एक 125 क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किया गया, सभी लोग अपनी स्कोरिंग करके अवश्य बताएंगे कि 125 में से आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं, जिससे आपका सही सही आकलन हो सकेगा किस लेवल पर आपकी तैयारी चल रही है। और जो भी स्टूडेंट्स पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं कांटेक्ट कर सकते हैं इसी नंबर पर nine six two one eight one nine two zero nine, और इसी नंबर पर पेमेंट भी कर सकते हैं सेवन हंड्रेड रुपीज़ का फ़ोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी अन्य के द्वारा भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। जैसे ही आप स्क्रीनशॉट सेंड करें तुरंत आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। साथ में अगर न्यू स्टूडेंट्स है तो आपको पीडीएफ भी अवेलेबल की जाएंगी और उसके साथ में डेली जो मॉक टेस्ट ग्रुप में प्रोवाइड किया जाता है, बीच बीच में प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किया जाता है, वो आपको भी प्रोवाइड किया, जिससे आप अपनी तैयारी को बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आप वहां पे अच्छे से तैयारी करते हैं तो ये मान के चलिएगा आपका 90% सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, बहुत अच्छी तरीके से आपको याद भी हो जाएंगे क्वेश्चन, क्योंकि जिस तरीके से क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाते हैं वो क्वेश्चंस प्रोवाइड करने का तरीका ही सबसे अलग है। ध्यान रखना, इस तरीके से आपकी कंटिन्यूटी भी बनी रहती है और आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ता है कि किस तरीके से आपने तैयारी कर रखी है और किस लेवल पे आपको तैयारी करना है कि आपका सिलेक्शन सुनिश्चित हो सके। क्वेश्चन नंबर है आपका 22, राइट आंसर यहाँ पे अमेरिका से बिलोंग करते हैं, डी ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, भारत की प्रथम बास्केटबॉल प्रतियोगिता कब हुई?
जो भारत है इसकी पहली बास्केटबॉल प्रतियोगिता कब हुई थी? 1933 में हुई थी, 1988 में हुई, 1955 या फिर डी ऑप्शन है 1934 में यह प्रतियोगिता हुई है। बिल्कुल सही आंसर आपको अटेम्प्ट करके बता देना है। 23 नंबर का राइट आंसर क्या होता है? भारत की प्रथम बास्केटबॉल प्रतियोगिता कब हुई? तो ये जो प्रतियोगिता है ये 1934 में हुई थी, डी ऑप्शन के साथ में रिलेट करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखने में क्वेश्चंस आसान से लेकिन एग्जाम में आपके जल्दबाजी में गलत होते हैं, तो जल्दबाजी में आपके क्वेश्चंस गलत नहीं होने चाहिए। राइट आंसर डी उत्तर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम बास्केटबॉल प्रतियोगिता कहां आयोजित हुई? तो भारत की पहली बास्केटबॉल प्रतियोगिता कहां पर आयोजित हुई यह बताना है। कोलकाता में आयोजित हुई, मुंबई, जम्मू कश्मीर या फिर नई दिल्ली या फिर न्यू दिल्ली बोलते हैं। क्या राइट आंसर यहां पे हो जाएगा? बिल्कुल सही आंसर आपने अटेम्प्ट किया। बस इसी तरीके से मेहनत करते रहिएगा, कंटिन्यूटी बना रखिएगा, आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। क्वेश्चन नंबर 25 है, विश्व बास्केटबॉल संघ की स्थापना कब हुई? तो यह बताना है आपको विश्व बास्केटबॉल संघ की स्थापना कब हुई थी। और ध्यान रखिएगा जो भी स्टूडेंट्स 1 2 5 नंबर से रहे थे पिछली बार, वो मेहनत ज्यादा करें क्योंकि इस बार आपको सिलेक्शन प्राप्त करना है। चार चार वैकेंसीज हैं, किसी में भी आपका सिलेक्शन होना चाहिए क्योंकि चांस बार बार नहीं आते, चांसेस को आपको हाथ से जाने नहीं देना है। मेहनत आप करेंगे, बाकी क्या होता है वो आगे आने वाले एग्जाम्स पर डिपेंड करता है। क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर क्या होता है? विश्व बास्केटबॉल संघ की स्थापना कब हुई? जो इसकी स्थापना की अगर बात की जाए तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1978, 1980, 1988 या फिर ए ऑप्शन में दिया है 1932। तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स का आंसर आ गया 1932। ए ऑप्शन क्या होता है इसका राइट आंसर हो जाता है ए उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। 26 नंबर का क्वेश्चन है, विश्व बास्केटबॉल संघ की स्थापना कहां हुई? जो विश्व बास्केटबॉल संघ है इसकी स्थापना कहां हुई थी? अमेरिका में हुई, कनाडा में हुई, ब्राजील या फिर मुंबई में इसकी स्थापना हुई? बताना है आपको सही आंसर। बिल्कुल राइट आंसर अटेम्प्ट करके आपका आना चाहिए। ए ऑप्शन इसका हो जाएगा क्या? अमेरिका, बिल्कुल ए ऑप्शन के साथ में रिलेट करेगा, ए उत्तर सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर 27 नंबर का क्वेश्चन है। मैक्सिमम स्टूडेंट्स और कल के प्रैक्टिस सेट का मैक्सिमम स्कोर आपको बता देते हैं 115 प्लस था। ध्यान रखिएगा जब आपके मार्क्स 110 प्लस यहाँ पे आ रहे हैं 115 प्लस यहाँ पे आ रहे हैं, तब आप पाँच नंबर का रेशियो रखिएगा कि आपके एग्जाम के जो क्वेश्चंस आते हैं वहाँ और यहाँ में थोड़ा सा अंतर अवश्य होगा, क्योंकि घर पे बैठ के प्रैक्टिस सेट सॉल्व करना और एग्जाम हॉल में क्वेश्चंस को लगाने में बहुत अंतर आता है, क्योंकि वही क्वेश्चन जो घर पे आप सॉल्व करते हैं, लगाते हैं, प्रैक्टिस सेट लगाते हैं, और उसी क्वेश्चन को अगर एग्जाम हॉल में लगाते हैं तो गलत भी हो सकता है, क्योंकि वहाँ का एटमॉस्फेरिक और माइंडली सब चीज़ें बहुत फर्क डालती हैं आपके सिलेक्शन के लिए। इसलिए बी पॉजिटिव रहिएगा, तैयारी करिएगा, अच्छे से तैयारी करिएगा। एक चीज का विशेष ध्यान रखिएगा, जिसकी भी तैयारी कंप्लीट नहीं वो डायरेक्ट अपना बीच बीच से पढ़ना ना शुरू करें, वो एक सिस्टम से जो भी क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाते हैं वहां से पढ़ना शुरू करें, जिससे आपको प्रैक्टिस सेट्स में आसानी हो सके। क्वेश्चन नंबर 27 यहाँ पे किस ओलंपिक में पुरुषों को में पुरुषों का बास्केटबॉल को सम्मिलित किया गया था? किसमें इसको शामिल किया गया था 27 में? 1920 में, 1948, 1952, 1936। आंसर यहाँ पे क्या हो जाता है? 1936 हो जाता है। डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होता है, डी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। 28 नंबर, एशियाई खेलों में बास्केटबॉल को कब सम्मिलित किया गया था? एशियाई खेलों में बास्केटबॉल को कब शामिल किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली, उन्नीस सौ चौवन मनीला, उन्नीस सौ अट्ठावन टोक्यो, या फिर डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 28, एशियाई खेलों की अगर बात की जाए तो यहां पे जो आंसर रिलेट कर जाएगा 1951 न्यू दिल्ली से रिलेट करेगा। ए उत्तर सही आंसर होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि मोस्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको चैनल पर प्रोवाइड किए जाते हैं। और जो भी स्टूडेंट्स पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं कांटेक्ट कर सकते हैं, इसी नंबर पर आप लोग डायरेक्ट पेमेंट करके भी जुड़ सकते हैं। और जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको ऑफर प्रोवाइड किया जा रहा है, उनके लिए फीस सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज है। ध्यान रखिएगा, पुराने स्टूडेंट्स फाइव हंड्रेड रुपीज का पेमेंट करके ग्रुप से जुड़ सकते हैं। Question number 29 right answer यहां पे हो जाएगा सी ऑप्शन के साथ में खिलाड़ियों की संख्या की बात की जा रही है, सी उत्तर सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की कुल संख्या कितनी होती है? आप बताइएगा। जो बास्केटबॉल का गेम होता है इसमें खिलाड़ियों की कुल संख्या क्या हो जाएगी, कितनी हो जाएगी? 22, 9, 12 या फिर 18 के साथ में रिलेट करेगा। 30 नंबर का आंसर क्या होना चाहिए? यहां पे जो उत्तर हो जाता है कुल संख्या पूछी गई तो ये हो जाता है आपका सी ऑप्शन 12 के साथ में रिलेट करता है, सी उत्तर राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 31 है, बास्केटबॉल में प्रथम अर्जुन पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? जो पहला अर्जुन पुरस्कार था ये किसको प्रदान किया गया था बास्केटबॉल में? खुशी राम को प्रदान किया गया था, दयाराम साहनी, महेंद्र सिंह धोनी या फिर सरबजीत सिंह को।
मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका आंसर डी के साथ रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बास्केटबॉल में इंडोर कोर्ट के छत की ऊंचाई कितनी होती है? जो इंडोर छत है इसकी ऊंचाई आपको बता देना कितनी होती है, 10 मीटर होती है, फोर्टीन मीटर, 8 मीटर या फिर 7 मीटर। देखिएगा 32 नंबर का आंसर क्या हो जाता है, यहां पर राइट आंसर आना चाहिए, आप लोग का गलत ना होने पाए। 32 हो जाता है आपका डी ऑप्शन, 7 मीटर से रिलेटेड है, 7 मीटर सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे, 33 नंबर का है, बास्केटबॉल के सेंटर सर्किल का व्यास कितना होता है? तो बास्केटबॉल का जो सेंटर सर्किल होता है उसका व्यास कितना होता है, 1.80 मीटर होता है, 3.60 मीटर होता है, 1.00 मीटर या फिर 1.70 मीटर होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट बास्केटबॉल के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं सारे क्वेश्चंस एक प्लेस पे आपके लिए प्रोवाइड किए गए हैं, क्योंकि बुक से आप लोग पढ़ते हैं, सभी लोग बुक से पढ़ते हैं, लेकिन बुक से पढ़ने के बाद आप भूल भी जाते हैं। अगर उन्हीं क्वेश्चंस को आप वीडियो में देख लेते हैं वो क्वेश्चंस आपके दिमाग में फीड हो जाते हैं, याद रहते हैं। 33 का आंसर हो जाएगा 3.60 metre, B option right answer. Next question आपके स्क्रीन पर, बास्केटबॉल की गेंद का भार कितना होता है? तो इसका जो भार होता है वो कितना होता है, 200 से 300 ग्राम होता है, पाँच सौ सड़सठ से 650 ग्राम होता है, 700 से 900 ग्राम या फिर डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। 34 को अटेम्प्ट करिएगा, इसका वेट बताना है आपको, सही आंसर यहां पे हो जाएगा 567 से 650 के तक आपका बी उत्तर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 35 बास्केटबॉल खेल की खोज किस सन में ही, कौन से सन में इसकी खोज हुई थी? 1890 में इसकी खोज हुई, अठारह सौ इक्यानबे, अठारह सौ बानबे या फिर अठारह सौ तिरानबे में इसकी खोज हुई। 35 का आंसर, बास्केटबॉल खेल की खोज कौन से सन में हुई? ये आपका आंसर हो जाएगा 1891 बी उत्तर इसका राइट आंसर होता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, बास्केटबॉल के क्षेत्र का आकार कैसा होता है, ये आकार आपको बताना है। और क्वेश्चन आपके लिए जो हॉकी होता है, हॉकी के मैदान का क्षेत्र का आकार कैसा होता है वो आपको कमेंट करके बताना है। 36 का आंसर हो जाता है आयताकार होता है, इसका आकार बिल्कुल डी ऑप्शन के साथ में रिलेट करता है, डी उत्तर राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर 37, बताइएगा। और इसके पहले के वीडियोस के लिए यूट्यूब पर सर्च करिएगा physical education by Pankaj sir, जो भी वीडियो आपको देखनी टीजीटी Rajasthan pti gs की भी वीडियोस आपको वहां पर मिल जाएंगी। Rajasthan pti के जो भी स्टूडेंट्स बैच ज्वाइन करना चाहते हैं कांटेक्ट करके तुरंत जुड़ सकते हैं, क्योंकि वहां पे आपको जो भी क्वेश्चंस प्रोवाइड किया जा रहा है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज प्रोवाइड की जा रही है, जिससे आप अपनी कंटिन्यूटी भी बनाए रख सकते हैं। फ्री थ्रो लाइन की लंबाई कितनी होती है?
4.2 मीटर होती है, 3.6 मीटर होती है, 4.85 मीटर या फिर 3.86 मीटर होती है। आपका सिलेक्शन ही हमारा उद्देश्य, ध्यान रखिएगा। आप जब मेहनत करेंगे तो आपका सिलेक्शन अवश्य होगा। क्वेश्चंस आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ही प्रोवाइड किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 37 बी ऑप्शन 3.6 मीटर होता है, इसका आंसर बी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नो चार्ज सेमी सर्कल कहां पर स्थित होता है? तो नो चार्ज सेमी सर्कल कहां पर स्थित होता है? बास्केटबॉल के नीचे स्थित होता है, बास्केटबॉल के ऊपर स्थित होता है, रिंग के सामने या फिर रिंग के नीचे। बताना है आपको जो नो चार्ज सेमी सर्कल है ये कहां पर स्थित होता है। 38, तो ये जो स्थित होता है आपका बास्केटबॉल के नीचे अवस्थित होता है। ए ऑप्शन क्या होगा इसका राइट आंसर होगा, ए उत्तर सही हो जाएगा। आज की इस वीडियो का सेकंड एंड लास्ट क्वेश्चन है, रिंग का मध्य भाग बैकबोर्ड से कितना आगे होता है? जो रिंग का मध्य भाग होता है वो बैकबोर्ड से कितना आगे होता है? 0.375 होता है, 0.274, 4 पॉइंट, 0.475 या फिर 0.365। आंसर अटेम्प्ट हुआ है सभी स्टूडेंट्स का, राइट आंसर है ए उत्तर सही होगा। जो प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड किया गया, प्रैक्टिस सेट्स को अवश्य लगाया करिए क्योंकि उसमें पूरे सिलेबस को कवर अप किया जाता है और जो भी सिलेबस से क्वेश्चंस लिए जाते हैं दो तीन क्वेश्चन एक साथ दिए जाते हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए जाते हैं, क्योंकि जब तक कि आपका एग्जाम होगा तब तक के हो सकता है आपके सारे क्वेश्चंस का रिवीजन भी हो जाए और ग्रुप में ऑलरेडी आपके क्वेश्चंस का रिवीजन भी किया जा रहा है और करवाया जा रहा है। इसके पहले के भी क्वेश्चंस आपको कंप्लीट किए जा रहे हैं। ये क्वेश्चन इसलिए आपको बाद में दिया जाते हैं जिससे आपका नॉलेज भी चेक हो सके कि किस तरीके से आपने पिछले क्वेश्चंस को गलत किया था, इस बार आप किस तरीके से सही कर रहे हैं, क्या आपने पढ़ाई की है या उसी तरीके से आपने उन क्वेश्चंस को स्किप आउट किया हुआ है। क्वेश्चन नंबर लास्ट है आज के इस वीडियो का 40 नंबर का, बास्केटबॉल का उदय किस देश में हुआ, कौन से देश में इसका उदय हुआ यह बताना है आपको। अमेरिका के साथ में रिलेट कर जाएगा बास्केटबॉल, बी उत्तर राइट आंसर होता है। और अमेरिका का राष्ट्रीय खेल आप लोग बता दीजिएगा कमेंट के माध्यम से क्या है। तो ये थे आज के कुछ most important top 20 question physical education से रिलेटेड। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार विजिट करना चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मोस्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको चैनल पर प्रोवाइड किए जाते हैं। और जो भी स्टूडेंट Rajasthan pti या फिर यूपीटीजीटी के बैच से जुड़ना चाहते हैं कांटेक्ट कर सकते हैं इसी नंबर पर। सेवन हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी अन्य के माध्यम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। जैसे ही आप स्क्रीनशॉट सेंड करेंगे तुरंत आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा और साथ में जो भी टेस्ट सीरीज डेली ग्रुप में प्रोवाइड की जाती है वो टेस्ट सीरीज और प्रैक्टिस सेट जो बीच बीच में दिए जाते हैं वो भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो नए वीडियो में मिलते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार। पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा, एग्जाम में सफलता अवश्य प्राप्त होगी।